महेंद्र सिंग धोनी का जिक्र होना लाजमी है क्यूंकि उस शक्सियत की बात ही ऐसी तभी तो वो कभी खेतों में किसानी करते नजर आते हैं तो कभी फिल्म इंडस्ट्री में आने की उनकी चर्चाएं होती है अब एक बार फिर से माही चर्चाओं में है और इस बार उन्हें कमाई के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ते हुए नया की इर्थिमान रचने के साथ ही देश के लिए बड़ा काम किया है। दरसल भारतिय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान और क्रिकेटर महिंद्र सिंग धोनी केवल खेल के मैदान में ही नहीं, पैसे के मामले में भी किस्मत के धनी हैं। ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्यूंकि धोनी ने टैक्स भरने के मामले में कमाल कर दिया है। इंटरनाशनल क्रिकेट से रिटार्मेंट के बाद क्रिकेटर महेंदर सिंग धोनी कारोबार के दुनिया में कामियाबी की नई सीडियां चड़ रहे हैं। बिजनेस वेंचर के विस्तार के साथ ही उनकी नीजी आमदनी में लगातार इजाफा हो रहा है और इसका जीता जाकता सबूत है उनका इंकम टैक्स भरना अब आप इसी से अंदाजा लगा लीजे कि महेंदर सिंग धोनी ने चालू वित्यवर्ष की पहली 6 माही यानी अप्रेल से अक्टूबर 2022 तक के लिए आयकर विभाग में बतौर एडवांस टैक्स 17 करोड रुपे जमा किये पिछली बार उन्होंने 13 करोड रुपे बतौर इसे समझा जा सकता है कि धोनी कितनी दमदार बैटिंग यहां भी कर रहे है वही मौजूदा वक्त में महेंदर सिंग धोनी के कारोबार की बात करें तो वो तमाम तरह की कमपनियों में शेर होल्डर है उन्होंने एक ड्रोन कमपनी भी शुरू की इसके अलावा बैंगलूर में धोनी इंटरनाशनल स्कूल की भी शुरूआत इसी साल की गई साथी राची में वो कई एकड में खेती भी करते हैं इसके अलावत तमाम एंडॉस्मेंट्स भी महेंदर सिंग धोनी करते नजर आते हैं और IPL में चिन्नाई सुपकिंग से जुड़े हुए हैं तो कुछ इस तरीके से महेंदर सिंग धोनी लगातार कमाई कर रहे हैं और एक साल में उनकी संपत्ती में लगभग 30 फीसिदी की बढ़ोतरी हुई जिसके बाद उन्होंने 17 करोड रुपए एडवांस टैक्स पे कर दिया हैं फिलाल महेंदर सिंग धोनी उनकी कमाई और उनकी से 17 करोड अडवांस टैक्स भरने पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट करके हमें जरूर बताएं